हमसे हमेशा जुड़ी रहने के लिए हमें सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएं CCTV कैमरे से पुलिस पर रहे की नजर पाली की 27 थानों में लगेंगे 5-7 कैमरे फरियादी भी डर के बिना कर सकेंगे बात पुलिस थाने में भी अब CCTV कैमरे से नजर रखी जाएगी थानों में होने वाली हर गती वीदी पर नजर रखा जाएगा पाली के सदर थाने का टीम ने निरिक्षन किया था हर थाने में 5-7 CCTV कैमरे लगाने का फैसला लिया गया पाली स्पी राजन दुशन ने बताया कि उच्छन आयले ने प्रदेश के सभी पुलिस थानों में CCTV कैमरे लगाने का आदेश दिया है दिसेंबर 2021 में संभाग ये आयुकतुवा पुलिस कमिशनर ने संभाग के सभी स्पी की वीसी ली थी थानों में CCTV कैमरे लगाने को लेकर चर्चा की गई थी फरियादियों का डर होगा दूर एसपी ने बताया कि आम जन थाने में आने से डरते हैं लोगों में डर रहता है कि पुलिस कर्मी कैसा वेभार करेंगे कई थानों में स्वागत कप्ष बने हैं इसके बाद भी फरियादियों से पुलिस कर्मी धंग से बात तक नहीं करते अब थानों में CCTV कैमरा लगा कर नजर रखी जाएगी उन्होंने बताया कि थानों में कैमरे लगाने के काम के लिए टेंडर प्रक्रिया स्टेट लेवल पर होगी इसको लेकर पिछले दिनों सदर थाने में कितने CCTV कैमरे लगेंगे इसका एक स्टेटमेंट बना कर मुख्याले भेज़र था 27 थानों में लगेंगे CCTV कैमरे, पाली शहर सहे जिले में वर्तमान में 27 थाने हैं, महिला थाना भी शामिल है, सभी थानों में CCTV कैमरे लगेंगे, इसके लिए अलग से एक कंच्रोल रोम भी बनेगा, थानों में प्रवेश्वर निकास, द्वारा, मुख्य अद्वार, लोकप क का कक्ष और थाने के पिछले हिस्ते में भी कैमरे लगाये जाएंगे, 18 महिने तक रखनी होगी रिकॉर्डिंग, हाइकोर्ट के आदेश की अनुसार थाने में लगने वाले CCTV कैमरों की रिकॉर्डिंग 18 महिने तक सुरक्षित रखनी होगी, हिरासत में यातना या मौत होने की घटना के बाद CCTV टेज कोट वमानवदिकार आयोग को उपलब करवाय जा सकेंगे, जागरुक टीवी की पाली से खास रपॉर्ट